नमस्कार प्यारे साथियों, मैं आपका साथी मनदीप कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है M D two reader publication. तो दोस्तों, अपनी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हरियाणा सरकार की पारदर्शिता को लेकर। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हरियाणा सरकार बार बार विधानसभा में भी ये बोल चुकी है और न्यूज़पेपर में भी न्यूज़ बार बार आती है, एडवर्टाइजमेंट भी करती है कि हमारी सरकार में जो पारदर्शिता भर्तियों में बरती गई है वो किसी और सरकार में नहीं बरती गई और हमने सबसे ज़्यादा युवाओं को नौकरी दी है। तो इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे कि ये सही है या गलत है। इसी से रिलेटेड एक न्यूज़ आज के पेपर न्यूज़पेपर में आई है, जिसे मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ। आज आप अचंभित हो जाएंगे, ऐसे मामले भी जो है निकल कर सामने आ रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो में को शुरू करते हैं, ज़्यादा समय ख़राब न करते हुए। इससे पहले दोस्तों रिक्वेस्ट, अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करें। दोस्तों, C TET S TET pass कर चुकी सीएम के भाई की साली आज भी बेरोजगार, शत प्रतिशत दिव्यांग होने के बावजूद न सरकारी न प्राइवेट नौकरी मिली। तो देखिए, यहाँ से लोगों का कहना है, सरकार का कहना है कि जब हमारे जो मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी, उनके सगे संबंधियों को रोजगार नहीं दिया जा रहा है, किसी भी प्रकार से जो मेरिट में आएगा उसे ही रोजगार दिया जाएगा, तो पारदर्शिता तो इसमें बरती गई है। वहीं दूसरी और कुछ न्यूज़ ऐसी भी आती है कि शिफ्ट अटेंडेंट की भर्ती में या हरियाणा पुलिस की कुछ एक भर्ती में दो या तीन कुछ रोल नंबर ऐसे पाए गए जो पहले जो रिटर्न एग्जाम का रिजल्ट आया था उसमें नहीं थे और सीधा फाइनल रिजल्ट में उसके रोल नंबर आ गए। तो चलिए, दोनों अलग अलग मैटर हैं, इस खबर को मैं पढ़कर आपको सुना देता हूँ। सी टेट एस टेट पास कर चुकी शत प्रतिशत दिव्यांग रजनी के पास आज तक न तो सरकारी नौकरी और न ही प्राइवेट है। रजनी को दुख है कि उसके जीजा योगेश खट्टर प्रदेश के मुख्यमंत्री के भाई हैं, इसके बावजूद कई बार खाली पेट सोने की नौबत आ जाती है। काम चलाने के लिए वह घर पर बच्चों को ट्यूशन पढ़ाती है। रजनी ने बताया कि उसकी चार बहन हैं, इसमें दो शादीशुदा हैं। दूसरी बहन की शादी योगेश खट्टर से हुई है। उसके ढाई साल की उम्र में बुखार का इंजेक्शन लगा था। उसके कमर के नीचे का हिस्सा पोलियोग्रस्त हो गया। पिता सोमनाथ टेलर थे, लेकिन अब उन्हें दिखाई नहीं देता और सुनाई भी नहीं देता। माँ दिव्यांग भी दिव्यांग थी, वह भी अब नहीं रही। दसवीं कक्षा उत्तीर्ण करने के बाद उसने घर की स्थिति देखते हुए हौसला छोड़ दिया, लेकिन मुंह बोले मामा हरीश चंद्र ने हौसला बढ़ाया और छह सगे मामा ने आर्थिक मदद करने की बात कही तो वह आगे की पढ़ाई पूरी कर सकी। अब पढ़ाई पूरी होने के बाद उसके पास रोजगार ही नहीं है। रजनी की तीसरी बहन कैलाश मानसिक व शारीरिक रूप से स्वस्थ है, लेकिन वह बहन का दर्द देख उन्होंने भौतिक सुखों का त्याग कर दिया। कैलाश ने कहा कि वह बारहवीं पास है, स्कूल पर पढ़ाती थी, लेकिन रजनी की तकलीफ को देखते हुए अपनी बहन का ही ख्याल रखती है। तो दोस्तों, ये इस प्रकार से परिवार है जो खट्टर, जो हमारे सीएम साहब जी हैं, उनसे एक तरीके से रिश्ते से जुड़ा हुआ है, फिर भी जो है उनके लिए कोई हेल्प नहीं बन पा रही क्योंकि वो मेरिट में नहीं आ रहे हैं। तो इसे आप पारदर्शिता कहेंगे, क्या कहेंगे, क्या इसको आप नाम देंगे, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। दोस्तों, इस वीडियो में यही बता रहा था कि जो मनोहर सरकार है, उन्होंने हरियाणा की जनता का जो मन मोह लिया है या नहीं मोहा, वो आपको ही बताना है। वो अब लोकसभा चुनाव भी बताएँगे और साथ ही विधानसभा चुनाव जो बाद में होंगे उनसे भी पता चल जाएगा। पीड़ित पीड़िता का जो दर्द है, मेरी बड़ी बहन का संबंध सीएम के परिवार से है। इसका मतलब यह नहीं है कि मुझे किसी का अधिकार दबा कर नौकरी मिले, लेकिन शत प्रतिशत दिव्यांग होने के नाते मुझे भी जीने का अधिकार है। जब तक सरकारी नौकरी नहीं मिलती, प्राइवेट नौकरी तो मिलनी चाहिए। जहाँ आवेदन करो कह देते हैं कि वह क्या नौकरी करेगी, मुझे सीएम साहब से कोई शिकायत नहीं है। देखिए कितने अच्छे विचार हैं रजनी जी के, लेकिन सीएम साहब को भी तो ये सोचना चाहिए, प्राइवेट जॉब भी तो करने का उसको अधिकार है। उनको ये नहीं बोलना चाहिए कि आप अपंग हो, आप क्या नौकरी करोगे। तो दोस्तों इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। इस वीडियो के माध्यम से मैं सीएम साहब तक ये जो है पहुंचाना चाहता हूं कि बात कम से कम इनको, इनके लिए प्राइवेट रोज़गार में तो कम से कम ऐसा किया जाए कि ये प्राइवेट रोज़गार तो कर ले। तो दोस्तों इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। इसी प्रकार की और भी अपडेट पाने के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ, जिसका नाम है M D two reader publication. धन्यवाद दोस्तों।